पांचवा क्वेश्चन देखिए, मान लीजिए हमारी आकाश गंगा में एक सौर द्रव्यमान के 2.5 गुणा दस की घात ग्यारह तारे हैं। मंदाकिनी केंद्र से पचास हजार लाइट ईयर दूरी पर स्थित कोई तारा अपनी एक परिक्रमा पूरा करने में कितना समय लेगा, जबकि आकाश गंगा का व्यास हमें दे रखा है दस की घात पाँच लाइट ईयर। देखिए दोस्तों, यहाँ से हमें इस क्वेश्चन को समझना है कि ये हमारी आकाश गंगा है और इस आकाश गंगा में असंख्य तारे हैं। उन तारों की संख्या हमें दे रखी है 2.5 गुणा दस की घात ग्यारह तारे इसमें मौजूद हैं। प्रत्येक एक सौर द्रव्यमान के, सौर द्रव्यमान का मतलब है सूर्य का द्रव्यमान, तो सौर जो द्रव्यमान होता है वो हमारे पास में है, हम जानते हैं होता है दो गुणा दस की घात तीस किलोग्राम। तो इस एक सौर द्रव्यमान के इतने तारे हैं, तो आकाश गंगा का द्रव्यमान, तो जो आकाश गंगा है उसका द्रव्यमान कितना आ जाएगा, आकाश गंगा का द्रव्यमान, और उसे हम कैपिटल एम से लिखेंगे, जो कि एक सौर द्रव्यमान के इतने तारों से बनी है। तो देखिए 2.5 गुणा दस की घात ग्यारह तारे हैं और एक तारे का जो द्रव्यमान है वो है दो गुणा दस की घात तीस। तो ये हमारी आकाश गंगा का मतलब मंदाकिनी का द्रव्यमान आ चुका है। हमें क्वेश्चन में बता रखा है कि इसके केंद्र से 50 लाइट ईयर, पचास हजार लाइट ईयर की दूरी पर कोई तारा चक्कर लगा रहा है। ये तारा है, इस आकाश गंगा के चारों ओर चक्कर लगा रहा है। इसकी जो रेडियस है वो हमें क्वेश्चन में बता रखी है आर बराबर पचास हजार लाइट ईयर। और देखिए दोस्तों, एक जो लाइट ईयर होता है उसमें कितना मीटर होता है वो भी देख लीजिए, nine point four six into ten the power fifteen, ten the power fifteen metre होता है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे कि हमें एम दे रखा है, आर दे रखा है और उस तारे को पूरा एक चक्कर लगाने में कितना समय लगेगा वो पूछा है। हम एक फॉर्मूला जानते हैं आवर्तकाल के वर्ग का, फोर पाई स्क्वायर are का cube upon capital G capital M. तो यहाँ से इसकी वैल्यू पुट कर दीजिए, ये हमने पाई की वैल्यू पुट कर दी 3.14। आर का जो मान है वो है हमारे पास में ये पचास हज़ार गुणा nine point four six into ten the power fifteen का क्यूब अपॉन कैपिटल जी का मान है six point six seven into ten the power minus eleven. Mass of Akashganga, Akashganga का जो द्रव्यमान है वो हमारे पास में ये रहा 2.5 गुणा दस की घात ग्यारह गुणा दो गुणा दस की घात तीस होता है। और जब यहाँ से हम टी का मान निकालेंगे तो हमारे पास में जो टी की वैल्यू है वो एक सौ ग्यारह point nine three into ten the power fourteen second प्राप्त होगी। और यदि हम इसको वर्षों में कन्वर्ट कर दें तो एक वर्ष में जितने सेकंड होते हैं उसका भाग लगा दीजिए, तो टी बराबर एक सौ ग्यारह point nine three into ten the power fourteen. देखिए एक वर्ष में होते हैं तीन सौ पैंसठ दिन और उसमें चौबीस घंटे और छत्तीस सौ सेकंड होते हैं। तो जब यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो तीन पॉइंट पाँच पाँच गुणा दस की घात आठ वर्ष का समय लेता है। तो ये था हमारे पाठ्य पुस्तक का पांचवा क्वेश्चन।